हेलो मेरे भाइयों, कैसे हो आप सब। Women's Big Bash League 2024 match number four है, Hobart Hurricanes women versus Sydney Thunder women. कौन इस मैच को जीत सकता है? Who will win? Complete match analysis, Dream Eleven side, playing side, entry, player runs, complete मेरे भाई बात करेंगे। वीडियो आप एंड तक देखिएगा। और सबसे पहले मैं आपको ये बोलूँगा कि अगर आप पहली दफ़ा हमें फॉलो कर रहे हो, हमारे इस चैनल पर हो, तो सबसे पहले मेरे भाई जाके टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, कमेंट सेक्शन में पिन किया हुआ, उसको जाके ज़रूर आप ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। ताकि जो भी लाइव मैच में अपडेट आती है, प्रेडिक्शन आती है, ओपन पोस्ट, वो आपको मेरे भाई मिल सके। तो टेलीग्राम लाजमी ज्वाइन कर लीजिएगा। आ, आज वुमेन बिग बैश का स्टार्ट हुआ और काफ़ी ज़बरदस्त स्टार्ट रहा है। मतलब कि चार पाँच पैसे का घोड़ा पहले दिन संडे के दिन आपको मिल गया। उसके बाद पहला मैच अच्छा हुआ, दूसरे मैच में घोड़ा मिला, दोनों साइड ट्रेडिंग देखने को मिली अंडर तीस पैसे की। तो कमाल का दिन रहा, कमाल के आज के मैचेस रहे। और आपको बताया था सत्ताईस तारीख से क्रिकेट का नया सीज़न स्टार्ट है, चीज़ों को मेंटेन कर लें और लंबा सीज़न है, लंबा सीज़न है, क्वालिटी ऑफ क्रिकेट आपको देखने को मिलेगी। और वुमेंस क्रिकेट अभी वैसे भी हमें काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रहे, मिली है पिछले कुछ टाइम से इस साल में, तो पूरा फोकस करके दें और तो प्रॉफिट भी अच्छा मेरे भाई बना के दे रही है ये वुमेंस की जो भी क्रिकेट हमें देखने को मिल रही है। चले, आज का पहला मैच मैंने ओपनली टेलीग्राम पे दिया था हमारे बैकअप चैनल पे, और बाकी के मैचेस मैंने पेड मेंबरशिप में करवाए थे, वो मैं आपको अभी दिखा देता हूँ कि कैसा काम। अच्छा, काम दिखाने से पहले मैं आपको मेरे भाई बोलूँगा कि ये वाला हमारा टेलीग्राम का जो चैनल है, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसको जाके ज़रूर आप ज्वाइन करें। और ये आपके cricket tips triple zero five two five और डिस्क्रिप्शन में जिसके ये नंबर्स दिए हैं उसी चैनल को सिर्फ जाके ज्वाइन कीजिएगा। पहला मैच ओपनली भी दिया था, match number one Adelaide versus Brisbane Heat women. Brisbane Heat women हमारी टीम थी, बड़े आराम से ब्रिस्बेन हीट वुमेन जीती। एंट्री लेट दिया था, लेकिन जो दिया वो सही टाइम पे दिया और पास किया। उसके बाद मेरे भाई मैच नंबर टू था Sydney Sixer versus Renegades. Sixers मेरे भाई हमारी टीम थी, स्टार्टिंग में बोला था कि अच्छे रेट पे एंट्री करेंगे और अच्छा रेट हमें मिला। एंट्रीज पे थोड़ा सा गौर कर लेना, चौदह पंद्रह पैसे का घोड़ा हुआ है दूसरा मैच भी। 82 83 रेनिगेट्स बोला था खाना 60 परसेंट लिमिट से खाना। उसके बाद उनतीस तीस पे रेनिगेट्स वुमेंस को फिर खाया। फिर चौदह पंद्रह पैसे पे रेनिगेट्स को, को बोला था और खाना, मेगा जैकपॉट एंट्री है, ठीक है। तो ये पहला जैकपॉट हमने कैश किया, लेकिन तीसरा जो चार पाँच पैसे का हुआ ना मेरे भाई, उसमें मुझे स्टार्स पसंद थी और हमने सिर्फ लॉस हटाया, तो हमारा ना एक किस्म का लॉस हुआ है ना कुछ प्रॉफिट हुआ है। लेकिन जिन्होंने चार पाँच पैसे का घोड़ा कैश किया उनको वो घोड़ा मुबारक हो, ठीक है ना। लेकिन जो क्वालिटी मिलेगी ना काम की, वो देखने वाली होगी आपके, ठीक है ना, कि क्वालिटी के साथ आपको काम करवाने की। एक मैंने आपको बहुत दिन पहले बता दिया था कि 27 तारीख से एक नया सीज़न स्टार्ट है, नया क्रिकेट का साल। पीछे जो हुआ जो नहीं हुआ भूल जाओ सब कुछ, नई क्रिकेट सब नया कुछ, ठीक है ना, उसको नए सिरे से आप लेके चलो। तो जिनका प्रॉफिट हुआ अच्छी बात है, लॉस तो मेरा ख्याल है नहीं होना चाहिए, किसी का भी नहीं हुआ होगा। तीनों मैचेस में अच्छे रेट के मैचेस हुए, अच्छी एंट्रीज मिली। तो हमारा काम आपके सामने, हमारा काम आपके सामने है। और आप अगर ज्वाइन होना चाहते हैं और हों भी ज़रूर आप, मैंने स्टार्टिंग से आपको बोला था कि वुमेंस बिग बैश आप कंप्लीट आके करें, आपको मैं कंप्लीट पैकेज दूंगा। तो ये कॉन्टैक्ट हमारे डिटेल्स हैं, व्हाट्सएप के नंबर हैं, ठीक है, +19548361157। लिंक भी मिल जाएगा व्हाट्सएप का, डायरेक्ट आप क्लिक करके भी मैसेज कर सकते हैं। आपने सिर्फ पेड लिख के मैसेज करना है। यार मेरे भाई फ़ीस बहुत कम है, आपको एक मैच का लेना है पेड एक का लो, पूरे दिन का लेना है पूरे दिन का लो, सात दिन का लेना है, तीस दिन का लेना है आप लो। कंप्लीट बिग बैश पैकेज लेना है तो वो भी लो, आपको मैं गारंटी के साथ 90% से ऊपर एक्यूरेसी प्रोवाइड करूंगा। और ये मैं सिर्फ हवा में तीर नहीं मार रहा, बातें नहीं चोद रहा, ये मेरे भाई करके दिखाऊंगा। और बिलीव मी, आपको इसी चैनल पर, इसी प्लेटफॉर्म पर आने वाले वक्त में जो है ना सारा काम प्रूफ के साथ मिलेगा। तब प्रूफ करके आपको दिया जाएगा कि जो ज़ुबान आपसे की वो पूरी हुई। तो मेरे भाई हार चुके हो, बार बार हार रहे हो, घबराओ मत, आ जाओ, ठीक है ना। कवर भी होगा, मोटा प्रॉफिट भी होगा, ठीक है ना। तो इंडिया से हो, पाकिस्तान से हो, कहीं से भी हो, पेड लिख के व्हाट्सएप पे मैसेज करो और मेरे भाई ज्वाइन हो जाओ। बाकी आपकी मर्ज़ी है, जैसे आपका दिल करे।
अच्छा, आप बात करते हैं होबार्ट वर्सेस थंडर वुमेन। दोनों टीमें अपना फर्स्ट मैच खेल रही हैं और आ, कल 28 अक्टूबर, कल एक ही यही मैच है, बारह बज के चालीस मिनट पे खेला जाएगा। ग्राउंड प्रेडिक्शन की बात करूं तो बेलरिव ओवल होबार्ट के होम ग्राउंड पे यह मैच होगा, जहां का एवरेज फर्स्ट इनिंग जो है 138 है और एवरेज सेकंड इनिंग 127, मतलब 140 150 तक टारगेट बनता है। और सेकंड इनिंग का जो टोटल का गैप है वो सिर्फ 10-12 रन्स का ही है, मतलब चेज भी होता है, 50-50 है दोनों में। इसीलिए आप देखें बैटिंग फर्स्ट 47% जीती है और बॉलिंग फर्स्ट 53%, तो ज़्यादा फ़र्क नहीं है। अच्छा, मोस्ट विकेट्स की अगर मैं बात करूं फास्ट वर्सेस स्पिन, तो ये भी 50-50 रहा है, मतलब कि ओवल का, बेलरिव ओवल का जो होबार्ट का ग्राउंड है ना, यहाँ पर बेशक मेंस बिग बैश में भी हमने देखा है या वुमेंस में भी, यहाँ पर फास्ट बॉलर्स को भी मदद मिलती हुई नज़र आती है, स्पिनर्स को भी नज़र आती है, बैटर्स को भी मदद आती है, बॉलर्स को भी नज़र आती है, मतलब सबके लिए कुछ ना कुछ इस पिच पे होता है, ठीक है ना। मतलब कि जो अच्छा खेलता है वो अच्छा मैच ले जाता है, ठीक है ना। कुछ इस तरह की कंडीशन है, मतलब हर चीज़ को जो फेवर करती हैं। हेड टू हेड अगर मैं बात करूं होबार्ट और थंडर की, तो मेरे भाई लास्ट 10 मैचेस में 4 मैचेस होबार्ट ने विन किए हैं और 6 मैचेस सिडनी थंडर ने विन किए हैं, जो लास्ट 10 मैचेस इन दोनों टीमों ने खेले हैं, ठीक है ना। और मेरे भाई दूसरी तरफ लास्ट 5 मैचेस के रिजल्ट्स की बात करें, यहाँ पर पर्थ सॉरी शो कर रहा है, इसको थोड़ा सा आप जो है ना एक मिनट, तो लास्ट 5 मैचेस होबार्ट के रिजल्ट की बात करूं तो लास्ट 5 मैचेस में से 4 मैचेस होबार्ट वुमेंस ने विन किए हैं। और दूसरी तरफ ये इसमें स्प्रिंग टी ट्वेंटी के भी मैचेस शामिल थे जो रिसेंटली हुए। सिडनी थंडर की बात करूं तो लास्ट 5 मैचेस में से 2 मैचेस, लास्ट दोनों मैचेस इन्होंने विन किए हैं। अच्छा, पिच कंडीशन की अगर बात करें, पिच कंडीशन की मेरे भाई यहाँ पे अगर हम आ, देखें तो आ, यहाँ पर गुड बैटिंग बैटिंग के लिए सरफेस जो है वो काफ़ी अच्छा है, ठीक है। मतलब कि आपको रन्स बनते हुए नज़र आएंगे, एक सौ चालीस से ऊपर का टोटल फर्स्ट इनिंग में नज़र आएगा आपको, 150 चला जाए, 160 भी चला जाए तो कुछ बड़ी बात नहीं होगी। दोनों साइड्स के पास अच्छे बैटर्स हैं जो लंबी इनिंग भी खेल सकते हैं, इसलिए मुझे लगता है कि बैटिंग के लिए सरफेस जो है वो अच्छी होगी। और फर्स्ट इनिंग फर्स्ट इनिंग पसंद भी है मुझे इस मैच में भी, फर्स्ट इनिंग का अच्छा टोटल भी पसंद है। लेकिन दूसरी तरफ मेरे भाई सॉरी दूसरी तरफ मेरे भाई जो है ना सेकंड इनिंग का चेज़ का जो रिकॉर्ड है इस ग्राउंड पर वो बहुत ज़बरदस्त है। मतलब कि वुमेंस के मैचेस में ही एक सौ सत्तर सत्तर तक जो टारगेट जो है इस एक सौ उनहत्तर, एक सौ अड़सठ चेज़ होता नज़र आया। मतलब 160 से ऊपर के टारगेट भी इस ग्राउंड पे चेज़ होते हुए नज़र आए। तो पिच कंडीशन पहले ही बोला है कि बैटर्स को भी करती है सूट, बॉलर्स को भी करती है, दोनों के लिए कुछ ना कुछ रखा है, सिर्फ खेलना अच्छा है। अच्छा मेरे भाई, की प्लेयर्स और प्लेइंग साइड्स जो दोनों टीमों की हैं वो मैं टेलीग्राम पे डाल दूंगा, या जो मेरे साथ पेड मेंबरशिप में ज्वाइन होंगे उनको तो ये सब कुछ चीज़ें मिल जाएंगी, या इन चीज़ों की ज़रूरत नहीं है। तो मेरे भाई कल का मैच, कल का मैच क्या पसंद है क्या नहीं पसंद, ये आपको Paid Whatsapp पे मिलेगा। ये वाला मैच काम आपके सामने है। तीन मैचेस आज मैंने करवाए, तीनों के तीनों में मोटा प्रॉफिट बना के दिया। एक तो पहले वाला मैंने ओपनली दिया टेलीग्राम पे, जाके देख लेना Backup Channel पे, ठीक है। तो मेरे भाई कल का एक ही मैच है, ये आपको व्हाट्सएप की ब्रॉडकास्ट में मिलेगा और ज़बरदस्त आपको मेरे भाई काम मिलेगा। ज्वाइनिंग के लिए आपको सिर्फ पेड लिख के व्हाट्सएप पे इन नंबर्स पे या जिस पे भी आप मैसेज करें, डिस्क्रिप्शन में भी दिए हुए हैं नंबर्स, और आपने ज़रूर ज्वाइन होना है इसमें, ठीक है ना मेरे भाई। प्रॉपर तरीके से आपको सेशन मैच का काम मिलेगा। चलें, बेस्ट विशेज़ है इस मैच के लिए। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़।